Hi guys, welcome to Be Banker. स्वागत है आपका आज की क्लास में। आज की वीडियो में मैं हूं प्रीति मैम और आज मैं लेकर के आ गई हूं आपके लिए एक और नई जबरदस्त वाली क्लास। तो चलिए जान लेते हैं क्या होने वाली है आज की क्लास। आज की क्लास होने वाली है बी ई बी के साथ प्रयोग होने वाले सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण शब्द। जी हाँ, बी के साथ प्रयोग होने वाले सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण शब्द आज हम लोग पढ़ने वाले हैं। कुछ शब्द ऐसे होते हैं जो बी ई बी के साथ मिल करके काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट शब्द बन जाते हैं, जिनका उपयोग आपको आना ही चाहिए अगर आप सीरियसली अंग्रेजी बोलना चाहते हैं। तो चलिए देर किस बात की, शुरू करते हैं आज की क्लास। उसके पहले अगर चैनल पर नए हैं, पहली बार इस क्लास को देख रहे हैं, तो जल्दी से कर लीजिए चैनल को सब्सक्राइब। सब्सक्राइब करते वक्त बेल आइकॉन दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा, ताकि जब भी कोई हमारी नई क्लास आए सबसे पहले आपको पता लग जाए। आप सीधे सीधे हमसे जुड़ सकते हैं इस व्हाट्सएप नंबर के जरिए। हमारी बुक्स, हमारी ई बुक्स, हमारी पेड कोर्सेज के बारे में जानने के लिए, साथ ही साथ ये वाली क्लास और इसके जैसी ढेरों क्लास डायरेक्टली अपने मोबाइल तक पाने के लिए आप कर सकते हैं हमें किसी भी सोशल मीडिया साइट पर फॉलो। तो चलिए शुरू करें आज की क्लास। तो सबसे पहला जो शब्द है वो है Can be, यानी कि कैन के साथ मिल गया बी, बन गया Can be. चलिए पहले मतलब जानेंगे, फिर ढेर सारे एग्जाम्पल्स के साथ वो सारे के सारे मतलब आराम से क्लियर हो जाएंगे। Can be मतलब क्या होता है? जा सकता है, जा सकती है, जा सकते हैं। मतलब क्या होता है? जा सकता है, जा सकती है, जा सकते हैं। चलिए एग्जाम्पल्स देखते हैं। You can be arrested, आपको गिरफ्तार किया जा सकता है। You can be arrested, आपको गिरफ्तार किया जा सकता है। You can be arrested. They can be defeated, उन्हें हराया जा सकता है। They can be defeated, उन्हें हराया जा सकता है। They can be defeated. It can be destroyed, इसे नष्ट किया जा सकता है। It can be destroyed, इसे नष्ट किया जा सकता है। It can be destroyed. Dust can be removed, धूल को हटाया जा सकता है। Dust can be removed, धूल को हटाया जा सकता है। Dust can be removed. She can be saved, उसे बचाया जा सकता है। She can be saved, उसे बचाया जा सकता है। She can be saved. Will be, अब विल के साथ लग गया बी। चलिए जानते हैं मतलब। विल के साथ बी लगेगा, मतलब हो जाता है होगा, होगी, होंगे या होगा। होगा, होगी, होंगे या होगा। क्लियर? चलिए इस्तेमाल देखते हैं। They will be at home, वे घर पर होंगे। They will be at home, वो वे घर पर होंगे। They will be at home. I will be happy, मुझे खुशी होगी। I will be happy, मुझे खुशी होगी। I will be happy.
He will be going, वह जा रहा होगा। He will be going, वह जा रहा होगा। He will be going. He will be absent, वह अनुपस्थित रहेगा। He will be absent, वह अनुपस्थित रहेगा। He will be absent. Rohan will be a player, Rohan एक खिलाड़ी बनेगा। Rohan will be a player, Rohan एक खिलाड़ी बनेगा। Rohan will be a player. Clear है? चलिए बढ़ते हैं आगे। अगला है मे। मे के साथ लग गया बी, बन गया मे बी। इस्तेमाल देखिए, पहले मतलब जानिए फिर इस्तेमाल देखते हैं। मे बी का मतलब क्या हो जाएगा? जब मे के साथ बी लग जाएगा तो मतलब क्या हो जाएगा? मतलब हो जाएगा जा सकता है, जा सकती है, जा सकते हैं, जा सकता है, जा सकती है, जा सकते हैं। लेकिन समझने वाली बात है, मे के साथ जब बी लग रहा है तो मतलब तो जा सकता है, जा सकती है, जा सकते हैं बन रहा है, लेकिन कब? जब आपको संदेह हो सिचुएशन पे, ठीक है, संदेह संदेह वाली संभावना जब बन रही है तब यहाँ पे मे के साथ बी का मतलब हो जाता है जा सकता है, जा सकती है, जा सकते हैं। एग्जाम्पल्स देखेंगे, क्लियर समझ में आ जाएगा। आई मे बी रॉन्ग, मैं गलत हो सकता हूँ। आई मे बी रॉन्ग, मैं गलत हो सकता हूँ। आई मे बी रॉन्ग मतलब आप श्योर नहीं है लेकिन आप गलत हो सकते हैं, संभावना यहाँ पे बन रही है, है ना, आप गलत हो सकते हैं। I may be wrong. We may be late, आप श्योर नहीं है कि आप लेट हो जाएंगे लेकिन आप लेट हो सकते हैं। We may be late. He may be too old, वो बहुत बूढ़ा हो सकता है। He may be too old, वो बहुत बूढ़ा हो सकता है। He may be too old. There may be a thief, वहां चोर हो सकता है। There may be a thief, वहां चोर हो सकता है। There may be a thief. The petrol prices may be hiked, petrol की कीमत में बढ़ोतरी की जा सकती है। The petrol prices may be hiked, petrol की कीमत में बढ़ोतरी की जा सकती है। The petrol prices may be hiked. अब देखते हैं मस्ट के साथ जब बी लग जाए, बन जाए Must be, तो क्या होता है इसका मतलब और क्या होता है उपयोग। Must be का मतलब होता है अवश्य होगा या अवश्य होगी। Must be अवश्य होगा या अवश्य होगी। इस्तेमाल देखिए, He must be at home, वह अवश्य घर पर होगा। He must be at home, वह अवश्य घर पर होगा। He must be at home.
She must be at the office. वह अवश्य कार्यालय में होगी। She must be at the office. वह अवश्य कार्यालय में होगी। She must be at the office. Rohan must be at school. Rohan अवश्य स्कूल में होगा। Rohan must be at school. Rohan अवश्य स्कूल में होगा। Rohan must be at school. It must be useless. यह अवश्य बेकार होगा। It must be useless. यह अवश्य ही अवश्य बेकार होगा। It must be useless. They must be mad. वे अवश्य पागल होंगे। They must be mad. वे अवश्य पागल होंगे। They must be mad. Should be यानी कि शुड के साथ लग गया बी, बन गया Should be. चलिए पहले मतलब जाने। Should be का मतलब होता है होना चाहिए। Should be का मतलब क्या हो जाता है? होना चाहिए। इस्तेमाल देखिए, He should be at home. उसे घर पर होना चाहिए। He should be at home. उसे घर पर होना चाहिए। He should be at home. We should be polite. हमें विनम्र होना चाहिए। We should be polite. हमें विनम्र होना चाहिए। We should be polite. She should be humble. उसे विनम्र होना चाहिए। She should be humble. उसे विनम्र होना चाहिए। She should be humble. Clear है? They should be kind. उन्हें दयालु होना चाहिए। They should be kind. उन्हें दयालु होना चाहिए। They should be kind. अब देखिए वुड के साथ लग गया बी, बन गया Would be. चलिए इस मतलब देखिए, Would be का मतलब होता है रहे होंगे, रहे होगे, रही होगी या रहा होगा। रहे होंगे, रहे होगे, रही होगी या रहा होगा। इस्तेमाल देखिए, He would be coming. अरे वह आ रहा होगा। He would be coming. वह आ रहा होगा। He would be coming. She would be eating. वह खा रही होगी। She would be eating. वह खा रही होगी। She would be eating. They would be studying. वे लोग पढ़ रहे होंगे। They would be studying. वे लोग पढ़ रहे होंगे। They would be studying.
अब देख लीजिए माइट के साथ लग गया बी, यानी बन गया Might Be. मतलब देखते हैं, शायद यहाँ पे जो भी फिल करना होगा वाक्य में, आगे बताऊंगी क्या फिल करते हैं, समझ में बेहतर आएगा। शायद ब्लैंक जा सकता है, शायद डैश जा सकता है। चलिए इस्तेमाल देखते हैं। I Might Be wrong, मैं शायद गलत हो सकता हूँ। I Might Be wrong, मैं शायद गलत हो सकता हूँ। I Might Be wrong. He Might Be killed, वह शायद मारा जा सकता है। वह शायद मारा जा सकता है। He Might Be killed. Rohan Might Be sick, Rohan शायद बीमार हो सकता है। Rohan Might Be sick, Rohan शायद बीमार हो सकता है। Rohan Might Be sick. She Might Be busy, वह शायद व्यस्त हो सकती है। She Might Be busy, वह शायद व्यस्त हो सकती है। She Might Be busy. They Might Be late, उन्हें शायद देर हो सकती है। They Might Be late, उन्हें शायद देर हो सकती है। They Might Be late. अब अगला है Have to Be. Have to के साथ लग गया बी, मतलब है क्या है? मतलब है बनना। मतलब क्या है? बनना है, बनना है। Have to Be मतलब बनना है। समझने वाली बात है, Have to Be इन सारे सब्जेक्ट्स के साथ ही इस्तेमाल होगा, जैसे आई, यू, वी और दे। ठीक है, चलिए एग्जाम्पल देखते हैं। I Have to Be an engineer, मुझे इंजीनियर बनना है। I Have to Be an engineer, मुझे इंजीनियर बनना है। I Have to Be an engineer. I Have to Be a UPSC topper, मुझे यूपीएससी टॉपर बनना है। I Have to Be a UPSC topper, मुझे यूपीएससी टॉपर बनना है। We have to be a, we have to be good citizens, हमें अच्छा नागरिक बनना है। We Have to Be good citizens, हमें अच्छा नागरिक बनना है। We Have to Be good citizens. They Have to Be good neighbours, उन्हें अच्छे पड़ोसी बनना है। They Have to Be good neighbours, उन्हें अच्छे पड़ोसी बनना है। They Have to Be good neighbours. Clear है? अब देखिए, you Have to Be a good student, आपको एक अच्छा छात्र बनना है, है ना? बिल्कुल अंग्रेजी पढ़नी है। You Have to Be a good student, आपको एक अच्छा छात्र बनना है।
अब देखिए हैज टू के साथ जब लग जाएगा बी, बन जाएगा Has to Be. मतलब क्या होगा? मतलब तो सेम रह जाएगा, बनना है, लेकिन फर्क फिर कहाँ पे आएगा? सब्जेक्ट में फर्क आ जाएगा। Has to Be सिर्फ और सिर्फ ही, she, it और किसी भी नाम के साथ इस्तेमाल होगा। चलिए इस्तेमाल देखते हैं। He has to be an engineer, उसे इंजीनियर बनना है। He has to be an engineer, उसे इंजीनियर बनना है। She has to be a UPSC topper, उसे यूपीएससी टॉपर बनना है। She has to be a UPSC topper, उसे यूपीएससी टॉपर बनना है। Rohan has to be an actor, Rohan को एक्टर बनना है। Rohan has to be an actor, Rohan को एक्टर बनना है। Rohan has to be an actor. He has to be a doctor, उसे डॉक्टर बनना है। He has to be a doctor, उसे डॉक्टर बनना है। He has to be a doctor. She has to be a good cook, उसे एक अच्छा रसोइया बनना है। She has to be a good cook. Clear है? Had to Be, यानी कि हैड के Had टू के साथ लग गया बी, मतलब हो गया बनना था। चलिए इस्तेमाल देखते हैं। I had to be an actor, मुझे एक अभिनेता बनना था। I had to be an actor, आप बने नहीं हैं अभी तक, आपको बनना था। I had to be an actor, मुझे एक अभिनेता बनना था। I had to be an actor. She had to be a doctor, उसे डॉक्टर बनना था। She had to be a doctor, उसे डॉक्टर बनना था। She had to be a doctor. He had to be a good lawyer, उन्हें एक अच्छा वकील बनना था। He had to be a good lawyer, उन्हें एक अच्छा वकील बनना था। He had to be a good lawyer. You had to be an engineer, आपको इंजीनियर बनना था। You had to be an engineer, आपको इंजीनियर बनना था। You had to be an engineer. They had to be cricketers, उन्हें क्रिकेटर्स बनना था। They had to be cricketers, उन्हें क्रिकेटर्स बनना था। They had to be cricketers. Used to be, अब लग गया यूज्ड टू के साथ बी, बन गया Used to Be. मतलब देखिए, Used to Be का मतलब होता है हुआ करता था। यूज्ड टू का मतलब क्या होता है? Used to Be का मतलब हुआ करता था। एग्जाम्पल देखिए, बेहतर समझ में आएगा। He used to be an actor, वह एक अभिनेता हुआ करता था या हुआ करते थे। He used to be an actor, वो एक अभिनेता हुआ करते थे। He used to be an actor. Rohan used to be poor, Rohan गरीब हुआ करता था। Rohan used to be poor, Rohan गरीब हुआ करता था। Rohan used to be poor.
She used to be a doctor, वह एक डॉक्टर हुआ करती थी। She used to be a doctor, वह एक डॉक्टर, मतलब यहाँ पे पुराने जमाने की बात हो रही है, समझ रहे हैं? She used to be a doctor, वह एक डॉक्टर हुआ करती थी। She used to be a doctor. They used to be king, वे राजा हुआ करते थे। अपने समय में, अपने उस जमाने में वे राजा हुआ करते थे। They used to be king, वे राजा हुआ करते थे। They used to be king. We used to be politicians, हम राजनेता हुआ करते थे। We used to be politicians, हम राजनेता हुआ करते थे। We used to be politicians. अगला है सपोज्ड टू बी। क्या है? Supposed to be. Suppose to के साथ लग गया बी, मतलब क्या बन गया? होना चाहिए। होना चाहिए, आप ऐसी उम्मीद की जाती है, ऐसी उम्मीद की जाती है। ये बैकग्राउंड में है, ये साइलेंट है, तो इसको ये जरूरी नहीं है सेंटेंस में आप इसको लिखें, ठीक है। ये साइलेंट है, ये याद रखिएगा। सपोज टू बी मतलब है होना चाहिए, ऐसी उम्मीद की जाती है, ठीक है। एग्जाम्पल्स देखते हैं, बेहतर समझेंगे। He is suppose to be at home now, उसे अभी घर पर होना चाहिए, ऐसी उम्मीद की जाती है। He is suppose to be at home now, उसे अभी घर पर होना चाहिए, है ना। मतलब किसी और से आप ये उम्मीद कर रहे हैं, उम्मीद जो है ये वाला, ऐसी उम्मीद की जाती है, ये साइलेंट है और ये बैकग्राउंड में काम कर रहा है। He is suppose to be at home now, उसे अभी घर पर होना चाहिए। She is suppose to be at the clinic now, उसे अभी क्लिनिक में होना चाहिए, ऐसी उम्मीद की जाती है। She is suppose to be at the clinic now, उसे अभी क्लिनिक में होना चाहिए। She is suppose to be at the clinic now. We are suppose to be at the party now, हमें अभी पार्टी में होना चाहिए, ऐसी उम्मीद की जाती है। We are suppose to be at the party now, हमें अभी पार्टी में होना चाहिए। We are suppose to be at the party now. They are suppose to be at the station now, उन्हें अभी स्टेशन में होना चाहिए, ऐसी उम्मीद की जाती है। They are suppose to be at the station now, उन्हें अभी स्टेशन में होना चाहिए। They are suppose to be at the station now. I am suppose to be at the meeting now, मुझे अभी मीटिंग में होना चाहिए, ऐसी उम्मीद की जाती है। I am suppose to be at the meeting now, मतलब कोई और आपके लिए उम्मीद, आपसे उम्मीद लगा रहा है। I am suppose to be at the meeting now, मुझे अभी मीटिंग में होना चाहिए। I am suppose to be at the meeting now. Clear है?
अब देखिए Could be, could के साथ लग गया बी, बन गया Could be. मतलब देखिए, मतलब इसके दो होते हैं। सबसे पहला, जा सकता था, जा सकता है। फर्क इन दोनों में क्या है? जा सकता था, जा सकता है जो है वो पॉसिबिलिटी दिखाता है, संभावना दिखाता है, पॉसिबिलिटी दिखाता है कि किस हद तक वो चीज हो सकती है। चलिए इस्तेमाल देखते हैं। ही Could be killed, उसे मारा जा सकता है। ये क्या दिखा रहा है? संभावना दिखा रहा है। मारा जा सकता है, उसे मारा जा सकता था। He could be killed. He could be cheated, उसे धोखा दिया जा सकता है। ये संभावना दिखा रहा है, धोखा दिया जा सकता है, दिया नहीं अभी तक, दिया जा सकता है। He could be cheated, उसे धोखा दिया जा सकता है। He could be cheated. Could be का दूसरा प्रयोग देखिए, हो सकता था या हो सकता है, लेकिन हो सकता है जो यहाँ पे वो क्या दिखा रहा है? पॉसिबिलिटी दिखा रहा है, संभावना दिखा रहा है। इस्तेमाल देखते हैं, बेहतर समझ आएगा। He could be in the hospital, वह अस्पताल में हो सकता है। ये क्या दिखा रहा है? संभावना दिखा रहा है। आप श्योर नहीं है इस चीज के लिए, पर हो सकता है वो अस्पताल में हो, है ना। He could be in the hospital, वह अस्पताल में हो सकता है। He could be in the hospital. He could be sick, वह बीमार हो सकता है। He could be sick, वह बीमार हो सकता है। He could be sick. She could be there, वो वहाँ हो सकती है। She could be there, वह वहाँ हो सकती है, संभावना है वह वहाँ हो सकती है। She could be there. Clear है? चलिए बढ़ते हैं आगे। Shall be, शैल के साथ लग गया बी, बन गया Shall be, मतलब होगा, होगी, होंगे। मतलब क्या हो जाता है? होगा, होगी, होंगे। लेकिन लेकिन समझिए, अब व्यवहारिक तौर पर spoken english में Shall be का इस्तेमाल नहीं होता है। बहुत सारा कंफ्यूजन होता है आप लोगों को, कमेंट्स तो आप लोग हमेशा करते हैं कि शैल का प्रयोग बताइए, शैल का प्रयोग बताइए। तो जान लीजिए, spoken english में व्यवहारिक तौर पर अब शैल का प्रयोग नहीं किया जाता है। ठीक है, क्लियर है? बिल्कुल एकदम क्रिस्टल क्लियर कि शैल का प्रयोग अब व्यवहारिक तौर पर spoken english में नहीं होता है। क्लियर? अब नहीं कंफ्यूजन होगी शैल और विल के प्रयोग में, है ना। विल का प्रयोग करते हैं, शैल का प्रयोग व्यवहारिक तौर पर अब spoken english में नहीं किया जाता है। क्लियर है? चलिए, सो यस गाइज, ये थी आज की क्लास। कैसी लगी आज की क्लास कमेंट करके जरूर बताइएगा। क्लास पसंद आई है लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। क्लास को आराम से देखिए, समझिए, इसको इंक्लूड कीजिए अपनी अंग्रेजी में तो आपकी अंग्रेजी बिल्कुल टॉप क्लास बन जाएगी। इसके साथ ही अगर आपने अभी तक हमारी spoken english की फ्री वाली कोर्स जिसका नाम है साढ़े छः घंटे में अंग्रेजी बोले नहीं देखी है तो क्या कर रहे हैं, जल्दी से सिक्सटी प्लस वीडियो लेक्चर्स की ये कोर्स है, मंगवाइए अपने फोन पे अभी इसी वक्त। कैसे? इस नंबर पर व्हाट्सएप करके। उसी कोर्स के ऊपर बेस्ड ई बुक की फ्री सैंपल भी आपको मिल सकती है। कैसे? इसी नंबर पर व्हाट्सएप करके। क्या लिख के भेजना है? लिख के भेजना है साढ़े छह घंटे वाली कोर्स चाहिए, साथ ही साथ उसका सैंपल ई बुक भी चाहिए। आपको हमारी टीम द्वारा जितनी जल्दी हो सके भेज दिया जाएगा। जितनी जल्दी आप मैसेज करेंगे उतनी जल्दी आपको रिप्लाई मिल जाएगा। इसके साथ ही अगर आप हमसे जुड़ना चाहते हैं हमारे premium WhatsApp spoken English course पे, इसकी इंक्वायरी आप इस नंबर पर कर सकते हैं। इंक्वायरी किस बात की करनी है? इंक्वायरी इस बात की करनी है कितने दिनों का कोर्स है, क्या होगा, कैसे होगा, होमवर्क कैसे मिलेगा, चेक कैसे होगा, नोट्स मिलेंगे या नहीं। सबसे ज़रूरी बात, अगली बैच कब शुरू हो रही है। ये है बेसिक ग्रामर के बेसिक्स को मजबूत करने वाला, आपको ग्रामर के एडवांस ग्रामर के लिए तैयार करने वाला इकलौता कोर्स। इसकी इंक्वायरी भी आप इस नंबर पर कर सकते हैं। तो जल्दी से इंक्वायरी करिए भाई कि बेसिक करनी है ना ग्रामर की स्ट्रॉन्ग, जल्दी से इंक्वायरी करिए। अब भाई बच्चों को ग्रामर सिखाना बच्चों का खेल नहीं होता, लेकिन अभी आसान है। एक्सपर्ट्स द्वारा डिजाइन ये कोर्स है spoken basic English grammar for kids और spoken English grammar for kids. ये दोनों कोर्सेज हैं, एक्सपर्ट्स द्वारा डिजाइन है, बच्चों को सिखाए जाते हैं, खेल खेल में सिखाए जाते हैं, उनको कंफ्यूजन नहीं होता, मज़ा उनको बहुत आता है। तो जल्दी से पता करिए इसकी अगली बैच कब शुरू हो रही है, जल्दी से इस नंबर पर इंक्वायरी करके पता कर सकते हैं। ये है English grammar and writing for school. आप किसी भी स्कूल में पढ़ते हो, आप किसी भी क्लास में पढ़ते हो, आप किसी भी बोर्ड के स्टूडेंट हो, भाई ग्रामर और राइटिंग तो आती है ना एग्जाम में, तो बस उसी का सोल्यूशन है ये basic English grammar and writing for school, जिसमें आपको कराया जाता है आपका ग्रामर कंप्लीट, साथ ही साथ राइटिंग भी। राइटिंग मतलब message writing, essay writing, debate writing, letter writing, notice writing and what not. जो भी आपके क्लास में आता है, जो भी चीज़ें आपके सिलेबस में है, वो सारी चीज़ें इसमें कराई जाती हैं। सो बिल्कुल वरी मत करिए, ये कोर्स बिल्कुल आपके लिए है। जल्दी इंक्वायरी करिए कि अगली बैच कब शुरू हो रही है। और ये है प्रीमियम कॉम्पिटिटिव English कोर्स, यानी कि कॉम्पिटिटिव English का प्रीमियम वाला कोर्स। नाम है प्रीमियम, पता चल रहा होगा कि प्रीमियम चीज़ें होने वाली हैं। आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी करते हो, हाँ अगर आप वाकई सीरियस एस्पिरेंट हो तो, और किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी करते हो और उसमें अंग्रेजी अगर पूछी जाती है तो ये कोर्स बिल्कुल आपके लिए है। इसमें आपकी अंग्रेजी की पूरी की पूरी सिलेबस कवर कराई जाएगी, चाहे वो आरसी हो, वोकैबुलरी हो, ग्रामर हो या एडवांस लेवल के क्वेश्चन हो, ये सारी इसमें कराई जाएगी आपको। इसकी इंक्वायरी भी आप इस नंबर पर कर सकते हैं। इंक्वायरी करते वक्त ध्यान रखें, कोर्स का नाम लिख करके इंक्वायरी भेजें ताकि हमारे प्रतिनिधि आप तक सही समय पर सही जानकारी पहुंचा पाएं। जानकारी मिलने में लगभग 12 से 48 घंटों का वक्त लग जाता है, तो कृपया प्रतीक्षा करें। अगर आपने मैसेज कर दिया है तो रिलैक्स हो जाइए, आपको जरूर हमारे प्रतिनिधि आप तक कॉन्टैक्ट कर लेंगे। तो यस, जल्दी से मैसेज करिए और पता करिए सारी कोर्सेज के बारे में। So yes guys, that's it for today. Thank you so much for watching. Be with Be Banker, empowering lives through knowledge. Thank you so much for watching.